हेलो दोस्तों, आज हम बहुत ही डिमांडिंग टॉपिक Varicocele के बारे में बात करने जा रहे हैं, क्योंकि कई सारे लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि सर आप Varicocele पे आप वीडियो बना दीजिए। तो मैं Dr. Nazar, आपके मेरे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे कि Varicocele क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं और ये क्यों हो जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आपको Varicocele हो जाए तो क्या नहीं करना चाहिए और इसका होम्योपैथिक में क्या ट्रीटमेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि, आ, Varicocele है क्या। दोस्तों, जो हमारा टेस्टिस होता है वो बेसिकली काम क्या करता है कि वहाँ पे स्पर्म का प्रोडक्शन होता है। वहाँ पे मिलियंस में जो है, आ, स्पर्म बनते हैं और जब ये प्रोसेस होती है तो कुछ हमारे जो है वेस्ट प्रोडक्ट बन जाते हैं, बाई प्रोडक्ट बन जाते हैं, वो वहाँ के टॉक्सिन्स भी होते हैं। और ये इम्प्योर ब्लड को बाहर ले जाने के लिए वेन्स होती हैं और वेन क्या करती है, इस इम्प्योर ब्लड को टेस्टिस से बाहर ले जाती हैं, वो ले जाती हैं किडनी तक और किडनी से यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाती हैं। तो इस पूरे प्रोसेस में, अ, जो है नस का या वेन का बहुत अहम रोल होता है। वेन के अंदर जो है वॉल्व पाई जाती हैं, क्योंकि होता क्या है कि जो टेस्टिस नीचे होता है और ब्लड को ऊपर ले जाना होता है, तो इसीलिए इन वेन्स के अंदर वॉल्व होते हैं, जिसकी वजह से आराम से जो ब्लड है वो ऊपर की तरफ चला जाता है। अब होता क्या है कि किसी कारणवश ये वॉल्व ख़राब हो जाए या ये जो है ठीक से काम ना करें, तो ये जो इम्प्योर ब्लड है ये पूरी तरीके से बाहर नहीं निकल पाता है। अब होगा क्या कि इन वेन में खून भरना शुरू हो जाएगा, इम्प्योर ब्लड। इसकी वजह से क्या होता है कि वेन जो है फूल जाती है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है और उसमें पेन होने लगता है। इसको ही हम लोग जो है Varicocele बोलते हैं। अब हम इसके बारे में बात करते हैं कि इसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, इसको जो, जो सिम्टम्स हैं, आ, पहले तो यह है कि जो Varicocele है इसको, आ, चार ग्रेड में बांटा गया है, first, second, third and fourth. जो शुरुआती स्टेज होता है Varicocele का, उसमें खास कोई सिम्टम्स नहीं पाया जाता है। अक्सर लोगों को पता भी नहीं चलता है कि हमारे अंदर Varicocele है कि नहीं है। लेकिन जब ज़्यादा, अ, उसका ग्रेड बढ़ता है और ये बीमारी ज़्यादा बढ़ती है तो फिर जो क्या होता है कि टेस्टिस में पेन होने लगता है, स्वेलिंग आने लगती है। और स्पेशली जब आप कोई फिजिकल एक्टिविटीज़ ज़्यादा कोई करते हैं, ज़्यादा एक्सर्शन वाला काम करते हैं, तो फिर आपका जो पेन है वो बढ़ जाता है। इसमें क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि क्या सर ये Varicocele की वजह से हमारी इनफर्टिलिटी से कोई इसका रोल है क्या? तो मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया कि टेस्टिस में क्या होता है, स्पर्म बनते हैं और मिलियंस में स्पर्म बनते हैं। अब होगा क्या कि जब आपको Varicocele होगा तो जो इम्प्योर ब्लड है वो तो बाहर पूरी तरीके से निकल नहीं पा रहा है, टॉक्सिन्स वहाँ पे इकट्ठा हो रहे हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो स्पर्म का प्रोडक्शन होता है उस पर इसका असर पड़ता है और जो स्पर्म की जो क्वालिटी होती है वो ख़राब होती है।
ऊपर वाले ने जब हमारी बॉडी बनाई तो आपने देखा कि टेस्टिस जो है शरीर से बाहर है। वो इसलिए बाहर रहता है कि क्योंकि इसकी वजह से जो बॉडी का टेम्परेचर होता है उससे लगभग दो डिग्री टेम्परेचर कम होता है टेस्टिस में, और ये ज़रूरी होता है अच्छी क्वालिटी के स्पर्म बनाने के लिए। और जब ये Varicocele के होने की वजह से टॉक्सिन्स वहीं पे आ जाते हैं और इम्प्योर ब्लड पूरी तरीके से निकल नहीं पाता है, तो क्या होता है कि उसका जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। इसकी वजह से क्या होगा कि स्पर्म की जो क्वालिटी होगी वो उतनी अच्छी नहीं होगी। इसकी वजह से एक चीज़ और हो सकता है कि आपका जो टेस्टोस्टेरोन का लेवल है वो कम हो जाता है और एस्ट्रोजन का जो लेवल होता है वो बढ़ जाता है। दोस्तों, जिसको भी Varicocele है तो उसको कुछ चीज़ें हम सजेशन करते हैं कि अगर आपको Varicocele हो गया तो आपको क्या नहीं करना चाहिए। पहली बात यह है कि जिनको भी Varicocele है उनको जो है ज़्यादा वेट लिफ्टिंग नहीं करना चाहिए, बहुत भारी सामान नहीं उठाना चाहिए। दूसरा क्या है कि हैवी एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए। जिनका भी बैठने वाला काम है, जिनका भी ऑफिशियल वर्क है, उनको बहुत देर तक एक जगह बैठना नहीं चाहिए और उनको बीच-बीच में जो है खड़े होकर के आराम कर लेना चाहिए। दूसरा क्या है कि जिसको भी Varicocele है उसको स्क्रोटम का सपोर्ट यूज़ करना चाहिए। स्क्रोटल सपोर्ट जब आप यूज़ करें तो इस बात का ध्यान रखें कि ये बहुत ज़्यादा टाइट ना हो, क्योंकि अगर ये ज़्यादा टाइट होगा तो इसकी वजह से भी आपको परेशानी आ सकती है और वहाँ पे इतना हो कि ऑक्सीजन के लिए स्पेस उसमें ज़रूर बचे। जिनको भी Varicocele होता है कि तो उनको ये कहा जाता है कि ऐसा फूड लें जिसमें जो है एंटीऑक्सीडेंट ज़्यादा हो, जैसे कि आपका फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल हो गया और नट्स हो गए। दूसरी बात है कि अगर आप जो है अल्कोहल का सेवन करते हैं, स्मोकिंग करते हैं या कैफ़ीन ज़्यादा लेते हैं तो ये भी जो है Varicocele के सिम्टम्स को बढ़ाता है। इसीलिए अगर आपको Varicocele हुआ है तो इन तीनों चीज़ों से आप जो है दूरी बना लें। अब हम बात करते हैं कि इसका क्या ट्रीटमेंट है। मैंने बताया कि फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड होता है तो कोई सिम्टम नहीं आते हैं, लेकिन आपको इसको नज़रअंदाज नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इनिशियल स्टेज में आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो इसके सही होने के चांस भी ज़्यादा होते हैं और ये जल्दी भी सही हो जाता है। और मैं आपको बता दूं कि होम्योपैथी से इस तरह के जो केस होते हैं बहुत आसानी से सही हो जाते हैं और फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड ग्रेड तक के जो Varicocele होते हैं वो जल्दी सही हो जाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि इसके लिए भी होम्योपैथी में कोई फिक्स मेडिसिन नहीं है और होम्योपैथी में Varicocele की बहुत सारी मेडिसिन है, लेकिन उनका चुनाव करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि पेशेंट का पूरा ओवरऑल केस लेना पड़ता है, सारे सिम्टम्स देखने पड़ते हैं, पेशेंट का नेचर, बिहेवियर और उसकी क्या हिस्ट्री रही है, ये सब देखना पड़ता है। तो अगर आपको Varicocele हो गया है तो अपने पास के किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से संपर्क करें जो एक्सपर्ट हो और आपके सारे सिम्टम्स को नोट डाउन करें और वो अच्छे से आपको जो है मेडिसिन सही सिलेक्शन करें। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा और जिनको जिनको भी Varicocele है आप उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचाएँ। Thank you.